नमस्कार आप देख रहे हैं MB News 27 खबड़े सबसे पहले आप नमस्कार स्वागत है आप सभी का MB News 27 बहादुर्पूर थाना शेत्र के गनिपूर तरौनी के पास तालाब में सौच के दौरान डूबने से एक बच्ची की हुई मौत गनिपूर तरौनी के पास एक तालाब में सौच के दौरान एक बच्ची की तालाब में डूबने से मौत हो गई मृतिका की पहचान बहादुर्पूर ओज़ल पंचायत के रहने वाले दिनानात सिंग की साथ वर्षिय पुत्री तन्नू कुमारी के रूप में हुई गटना सुभा के पास से छे बजे के बीच की बताई जा रही है गटना की सुचना पुलिस को दे दी गई है पुलिस द्वारा शव को अपने कबजे में लेकर पोस्ट माचम के लिए धेज दिया गया है बच्ची की मौत को लेकर परिजनों का रोरो कर बुरा हाल है कितने बर्ष की लड़की है और नौ साल के हो जाना का फोन किये थे नहीं हो क्या हुआ यहां पर तो मेला देखने के लिए बचा बचा का माई बाबू सब लोग मेला देखे अभी थादर पहले वे किया आने के बाद वो सब घर पे गया घर पर जाने के बाद बुलनी लगी लड़की की कि हम लैटिंग करने जाएंगे बराबर व इसे में आके लैटिंग करके जाती थी लड़की का कि जाओ लैटिंग कर लो उसकी बहन और वो साथ में आई है उसके बाद क्या हुआ कि बहन उसकी थ्वादर के बाद यहां से गई तो कुछ बुलबे नहीं किया कि इतना देर हो गया गई कहां लड़की तो हमेशा भी मान के चले कब पहले भी कभी इधर से उधर चली आती तो दादी उसकी समझी कि वाई गई है कि भूमने होने के लिए खोजने लगी खोजने के थे यहां सर मुख्या गेठू पुलिश आई अभी तो आई है सब कौन महला का मामला है यह गनीपुर तरवनी कहां सा कौन थाना पर सा बादर को बच्चा का नाम मालूम है उसके पिता जी का दिनानाथ सिंग हुआ सर आपका कहा नाम हुआ दिलिव सिंग हुआ अब अस् दरव लास्पोन मास निकाल लाइटा हुआ जोगा लाई जोगा दिलिव सिंग हुआ है